नागलोक की राजकुमारी शैवन्या बहुत परेशान थी। कुछ समय से उसके चेहरे पर भद्दे दाग हो गए थे, जिस कारण नागलोक के नगरों में रहने वाले बड़े नागराजाओं के पुत्र उससे विवाह नहीं करना चाहते थे।
नागरानी सुपेला, हमारी पुत्री शैवन्या के विवाह के लिए हमने बड़े बड़े नाग कुमारों के लिए प्रस्ताव भेजा है, परंतु हमारी पुत्री शैवन्या के चेहरे को देखकर कोई भी नाग राजकुमार हाँ नहीं कहता।
मुझे लगता है हमें अपने कुलगुरु से इस बारे में वार्तालाप करना चाहिए।
शायद तुम ठीक कह रही हो नागरानी, हम आज ही कुलगुरु से भेंट करेंगे।
नागराज और नागरानी दोनों कुलगुरु के पास जाते हैं और अपनी समस्या बताते हैं।
नागराज यशवर्धन, इसका केवल एक ही उपाय है। नाग कन्या शैवन्या को पृथ्वीलोक में बने किसी सौंदर्य सदन में अपना श्रृंगार करना होगा, तभी नाग कन्या शैवन्या अपने चेहरे के इन दागों से छुटकारा पा सकती है।
पर यह तो बहुत कठिन है कुलगुरु।
इसके सिवा कोई और उपाय नहीं है। शैवन्या को पृथ्वीलोक जाना ही होगा।
महल आकर शैवन्या के माता-पिता उसे इस बारे में बताते हैं। ठीक है माताजी पिताजी, जैसा आप कहेंगे मैं वैसा ही करूंगी। मैं पृथ्वी लोक पर जाने के लिए तैयार हूं, पर मेरी एक विनती है, मैं अकेली ही पृथ्वी लोक पर जाऊंगी। आप मेरे साथ किसी को भी नहीं भेजेंगे। ये कार्य मैं अकेले ही करना चाहती हूँ, इसलिए मैं नहीं चाहती मेरे कारण किसी को भी कोई परेशानी हो। पर बेटी, तुम बिल्कुल अकेली पृथ्वी लोक पर कैसे जाओगी? वहां किसी ने भी तुम्हें पहचान लिया तो तुम पर कोई संकट ना आ जाए पुत्री। आप चिंता मत करो माँ, मैं अपना ध्यान रखूंगी। अपने माता-पिता से आज्ञा लेकर शैवन्या पृथ्वीलोक पर पहुंच जाती है और एक लड़की के रूप में आ जाती है, पर शैवन्या के चेहरे के निशान नहीं छिप पाते। ये इंसानी रूप ठीक रहेगा, इससे मुझे कोई पहचान भी नहीं पाएगा। हे राम, कैसा अंधा रिक्शा वाला है, टक्कर मारकर चला गया। मेरी तो चप्पल भी टूट गई। बेचारी कितनी परेशान हो रही है, मुझे इनकी मदद करनी चाहिए। रुकिए माँ जी, मैं आपकी मदद करती हूँ। जीती रहो बेटी, भगवान तुम्हारा भला करे। परेशान मत हो माँ जी, मैं आपको अपनी चप्पल दे देती हूँ। वास्तव में शैवन्या ने कोई चप्पल पहन ही नहीं रखी थी। वो जादू से एक चप्पल का जोड़ा बनाती है और उस बूढ़ी महिला को दे देती है। मेरा घर यहीं पास में ही है, आओ कुछ देर मेरे घर चलो। वैसे तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम शैवन्या है। बड़ा ही प्यारा नाम है।
इस तरह से शवन्या उस बूढ़ी महिला के साथ बात करते हुए उसके घर पहुँचती है। तुम एक काम क्यों नहीं करती? जब तक तुम्हें किराए पर घर नहीं मिल जाता, तुम मेरे घर पर ही रह लो। इतना बड़ा घर है, मैं और मेरा बेटा सुधीर ही तो रहते हैं, और सुधीर तो सुबह का गया शाम को लौटता है। तुम वो सामने वाला कमरा ले लो और अपना सामान वहाँ रख लो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया माँ जी, आपने मेरी मुश्किल आसान कर दी, पर अभी तो मेरे पास कोई सामान नहीं है, मैं ऐसे ही आई हूँ। तो कोई बात नहीं बेटी, यहाँ कोई सामान की कमी थोड़ी है। रसोई हो रही और बाकी कमरे में सामान तो है ही, पलंग और अलमारी दोनों ही वहाँ रखी हैं। और इस तरह शवन्या बूढ़ी महिला के घर में रहने लगी। माँ से बात किए बहुत दिन हो गए। एक बार जादुई शीशे की सहायता से माँ और पिताजी से बात करती हूँ। शवन्या जादुई शीशे की सहायता से अपने माता पिता को देखती है। शवन्या, बेटी तू कैसी है? तू ठीक तो है ना?
शवन्या बेटी, तुम इस वक्त कहाँ हो? तुम अपने असली रूप में तो नहीं आई हो ना?
माँ पिताजी, आप चिंता मत करो, मैं इंसानी रूप में ही अपने सारे कार्य कर रही हूँ। मैं एक साधारण महिला की तरह ही यहाँ रहूँगी, किसी को भी मुझ पर शक नहीं होगा। आप दोनों अपना ख्याल रखना, मैं जल्द ही लौटूँगी। शवन्या अपने माता पिता से बात करके रसोई में खाना बनाने के लिए जाती है। माँ जी, आज खाना मैं बनाऊं, अगर आपको बुरा न लगे तो? क्यों नहीं बेटी, तुम्हें जो खाना है वो रसोई में बना सकती हो। शवन्या रसोई में जाकर जादू से सारा खाना तैयार करती है। इतनी देर में सुधीर भी आ जाता है।
अब तुम कौन हो और मेरे घर में क्या कर रही हो?
सुधीर बेटा, ये शवन्या है। आज दोपहर को मैं जब सुधीर की माँ उसे सारी बात बताती है।
माँ, ऐसे किसी पर भरोसा नहीं करते। न जाने कौन है, कहाँ से आई है, और तुमने तो अपना पूरा घर ही उसे दे दिया। माँ, तुम बहुत सीधी हो।
सुधीर बेटा, ऐसी बात नहीं है, वो बच्ची बहुत अच्छी है। सुधीर की सारी बातें शवन्या सुन लेती है और वहाँ से जाने लगती है। माँ जी, मुझे लगता है मेरा यहाँ रहना ठीक नहीं। सुधीर जी नहीं चाहते कि मैं यहाँ पर रहूँ और आप दोनों के बीच में मेरी वजह से कोई मनमुटाव हो, ये मुझे अच्छा नहीं लगेगा। मैं कहीं और अपने रहने का इंतजाम कर लूँगी। अरे नहीं बेटा, ऐसा ना कहो। सुधीर, तू अपने कमरे में जा, मैं तेरे लिए वहीं खाना लेकर आती हूँ। शवन्या के आ जाने से उस बूढ़ी महिला को बहुत आराम हो गया था। एक शाम शवन्या बाजार से आ रही थी, तभी मोहल्ले के कुछ लड़के उसके पीछे पड़ जाते हैं।
अरे ये तो वही लड़की है ना जो आजकल सुमन आंटी के घर में रुकी हुई है। हाँ भैया, सुधीर भैया के तो मज़े हैं। एक अकेली लड़की उनके घर में रह रही है और वो भी बिना किसी रिश्ते के भाई। वैसे देखने में तो बिल्कुल सुंदर नहीं है। इसके चेहरे पर कितने गंदे निशान हैं। फिर कैसे पसंद किया?
मन तो कर रहा है अभी अपने असली रूप में आकर इन दोनों को डस लूँ, पर मैं ऐसा नहीं कर सकती, मेरा सच सामने आ जाएगा। तभी सुधीर भी वहाँ से निकल रहा था।
तुम दोनों की हिम्मत कैसे हुई, है? शबन्या को कुछ कहने की हिम्मत कैसी हुई तुम दोनों की? अभी बताता हूँ। अबे तेरी ये लगती कौन है? ये मेरी होने वाली पत्नी है और कुछ ही दिनों में हम दोनों की शादी हो रही है, समझे?
घर आकर सारी बात अपनी माँ से कहता है, अगर मैंने इस शादी के लिए मना किया तो ये लोग मुझ पर शक करेंगे। मुझे शादी के लिए हाँ कहना ही होगा। मेरे पास ये अच्छा मौका है। इसी बहाने मैं किसी सौंदर्य सदन में तैयार भी हो जाऊँगी और तैयार होते ही मेरे चेहरे के भद्दे निशान गायब हो जाएँगे। फिर मैं नागलोक वापस लौट जाऊँगी। शवन्या शादी के लिए हाँ कह देती है और अपने माता पिता को भी इस बारे में खबर देती है। शादी के दिन शवन्या अपनी सास के साथ beauty parlour पहुँचती है। मेरी होने वाली बहू का ऐसा श्रृंगार करना कि लोग देखते रह जाएँ। आप चिंता मत कीजिए, हम इनके चेहरे के सारे दाग धब्बे मिटा देंगे। शवन्या को beauty parlour वाली लेडी बहुत सुंदर तैयार करती है। दुल्हन के रूप में शवन्या बहुत सुंदर लग रही थी। तभी beauty parlour वाली की नज़र सामने बने शीशे पर जाती है। देखिए आप कितनी सुंदर लग रही हैं। आपके चेहरे के सारे निशान भी मैंने मेकअप से छुपा दिए हैं। शवन्या शीशे की तरफ़ देखती है। ओ, ये तो कोई नागिन है। वो देखो सामने शीशे में इस लड़की की जगह एक सांप दिखाई दे रहा है। भागो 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 यहाँ से। रुक जाइए, मैं ऐसी नहीं हूँ जैसा आप मुझे समझ रहे हैं। मेरी बात तो सुनिए। माँ जी माँ जी, एक नागिन मेरी बहू नहीं हो सकती। तू तो हमें डस लेगी। ऐसा ना कहिए माँ जी, मैं आपको पूरी बात बताती हूँ। तब तक सुधीर भी वहाँ आ जाता है। शवन्या सारी सच्चाई बताती है और रोने लगती है। नागराज और नागरानी उनके कुलगुरु के साथ वहाँ प्रकट होते हैं।
पुत्री शवन्या ने किसी को धोखा नहीं दिया। यह सत्य कह रही है। मैंने ही शवन्या को धरती लोक पर भेजा था।
माँ, पिताजी, मैं सुधीर से प्यार करने लगी हूँ और मुझे माँ जी के साथ ही रहना है। सुधीर को मेरे स्वभाव से प्यार हुआ, उसने मेरे रंग रूप को नहीं देखा। माँ जी भी मुझे बहुत प्यार करती है, नहीं तो कोई किसी पर क्यों विश्वास करेगा। उन्होंने मुझ पर किया, मैं उनकी बहुत इज़्ज़त करती हूँ।
पुत्री, तुम्हारी ये करुण बातें सुनकर मेरा भी हृदय पिघल गया है। मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूँ। मेरी शक्तियों से तुम आज के बाद एक साधारण स्त्री का ही जीवन व्यतीत करोगी।
अब तुम नागिन नहीं हो।
कुलगुरु की बातें सुनकर सब बहुत खुश हो जाते हैं। शैवन्या के चेहरे के सारे दाग धब्बे खत्म हो गए थे। सुधीर और शैवन्या की शादी हो जाती है। उस दिन से शैवन्या धरती लोक पर ही सुधीर और अपनी सास के साथ खुशी खुशी रहने लगी।
अरे करम जली कहाँ मर गई, सुबह से उल्टियाँ कर रही है। माँ जी, कहीं पूनम माँ तो नहीं बनने वाली? कैसी बातें कर रही हो बहू, सोच समझ कर तो बोला करो। डोली आते ही इसके मनहूस कदम पड़े और सूरज को हार्ट अटैक आ गया, फिर कैसे बच्चा आ सकता है इसकी कोख में?
पूनम की शादी को दो महीने ही हुए थे, पर शादी के बाद जब पूनम की डोली घर आई तो आते ही पूनम के पति सूरज की तबीयत खराब हो गई और अचानक ही उसका देहांत हो गया। पूनम पर तो दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। पूनम और सूरज एक दूसरे को पहले से जानते थे, ये बात घर वालों को नहीं पता थी। शादी से पहले ही वे दोनों एक दूसरे के करीब आ गए थे और शादी के तुरंत बाद ही ये हादसा हो गया। पूनम किसी को भी कुछ नहीं बता पाई, क्योंकि वो भी इस बारे में नहीं जानती थी कि वो गर्भवती हो चुकी है। पूनम अपनी सास को सच्चाई समझाने की कोशिश करती है, पर ना तो उसकी सास इस बात को समझती है और ना ही उसके जेठ जेठानी।
माँ, अगर समाज में किसी को पता चल गया तो हमारी कितनी बदनामी होगी, आपको पता भी है।
चिंता मत कर बेटा, मैंने ऐसी दवाई का इंतजाम कर लिया है जिसे पीते ही इसके गर्भ में पल रहा बच्चा मर जाएगा।
तभी पूनम ये बात सुन लेती है और रोने लगती है। नहीं माँ जी, मैं कोई दवाई नहीं पीऊंगी। ये बच्चा मेरे और सूरज के प्यार की निशानी है, मैं इसे मरने नहीं दूंगी।
तुम दोनों जरा इसका हाथ पकड़ो, मैं भी देखती हूँ कैसे नहीं पीती ये दवाई।
पूनम की जेठानी और जेठ उसके हाथों को कसकर पकड़ लेते हैं और उसकी सास उसे जबरदस्ती बच्चा गिराने की दवाई पिला देती है। पूनम का गर्भ गिर जाता है। उसे अब जीने की कोई वजह नहीं मिल रही थी, इसलिए रात को सबके सो जाने के बाद वो घर छोड़कर भाग जाती है। भागते भागते पूनम एक जंगल में पहुंचती है। हे भगवान, अब मेरे पास जीने की कोई वजह नहीं है। मेरे होने वाले बच्चे को मुझसे छीन लिया गया। अब मैं जीकर क्या करूंगी? हाँ हाँ, अब मुझे मरना ही होगा। पूनम जंगल में बने कुएं में छलांग लगाने ही वाली थी कि तभी उसे किसी के कराहने की आवाज आती है। पूनम पीछे मुड़कर देखती है, एक पेड़ के पास एक औरत जख्मी हालत में पड़ी हुई है। पूनम उसके पास जाती है। अरे कौन हो तुम? तुम्हें क्या हुआ? तुम्हें इतनी चोट कैसे आई? बहन, मैं एक इच्छाधारी नागिन हूँ। मेरे पति को गांव वालों ने मार दिया और अब वो मेरी जान के दुश्मन बने हुए हैं। मैं अपने पति के साथ ही गुफा में रहती थी और एक दिन गांव वालों की नजर मुझ पर और मेरे पति पर पड़ गई और उन्होंने मेरे पति को मार दिया। उन्होंने मुझ पर भी हमला किया, पर मैं किसी तरह अपने बच्चे को बचाना चाहती थी, इसलिए उनसे बचकर मैं यहाँ आ तो गई, पर अब मुझे नहीं लगता कि मैं बच सकती हूँ।
लगता है मेरा अंतिम समय आ गया है। मैं एक गर्भवती नागिन हूँ। मैं अपनी शक्तियों के द्वारा तुम्हें पहचान गई हूँ। तुम्हारे साथ बहुत जुल्म हुआ है बहन। तुम्हारे बच्चे को तुमसे छीन लिया गया। उसी तरह उसी तरह आज मेरी कोख भी उजड़ने वाली है। अगर मैं मर गई तो मेरे साथ मेरे निर्दोष बच्चे का भी अंत हो जाएगा। पर पर अगर तुम चाहो तो मेरे बच्चे को बचा सकती हो। मैं, पर मैं कैसे? मैं मैं अपनी शक्तियों के द्वारा अपनी कोख तुम्हें दे सकती हूँ। फिर तुम मेरे बच्चे को जन्म देकर उसे बचा सकती हो। तुम उसकी माँ बन सकती हो। बोलो बहन, तुम बनोगी ना मेरे बच्चे की माँ? मुझ पर उपकार कर दो, मुझ पर उपकार कर दो बहन, मेरे बच्चे को बचा लो। औरत के रूप में इच्छाधारी नागिन बहुत रोती है। पूनम इस हादसे से गुजर चुकी थी। वो जानती थी कि एक माँ का दर्द क्या होता है। पूनम का बच्चा तो उससे छिन गया था। वो नहीं चाहती थी कि एक मरती हुई माँ के साथ एक निर्दोष बच्चा भी मर जाए। वो ये नहीं कर सकती थी, इसलिए उसने उस इच्छाधारी नागिन की बात मान ली। इच्छाधारी नागिन अपनी शक्तियों के द्वारा अपने आने वाले बच्चे को पूनम की कोख में डाल देती है और एक दर्द भरी आवाज़ के साथ इस दुनिया से चली जाती है। पता नहीं नागिन के बच्चे के कोख में आते ही पूनम में न जाने कौन सी शक्ति आ जाती है। वो बिना घबराए चुपचाप घर आती है और अपने कमरे में जाकर सो जाती है। पर धीरे धीरे पूनम का पेट बढ़ने लगता है, जिसे देखकर उसकी जेठानी और सास हैरान रह जाते हैं। माँ जी, आपने कौन सी दवाई पिलाई थी इसे? इसका तो बच्चा गिरा ही नहीं। ये तो छह सात महीने पेट से लग रही है।
पता नहीं, उस औरत ने तो मुझे यही दवाई दी थी, पर अब क्या करें?
करना क्या है? अब आने वाले बच्चे का इंतज़ार करो। अब कुछ नहीं हो सकता। अब तो पूनम बच्चे को जन्म देकर ही रहेगी। हे भगवान, अगर मेरे पेट से नागिन पैदा हो गई तो लोग उसे पैदा होते से ही मार देंगे। मैं क्या करूँ? कुछ समझ नहीं आ रहा। पूनम डरते डरते अपनी गर्भावस्था के दिन काट रही थी और वो दिन आ ही गया जब पूनम को बच्चा पैदा हुआ। पूनम को जब होश आया तो उसने अपने बराबर में एक बच्ची को लेटा हुआ पाया। बधाई हो बहू, तुमने बेटी को जन्म दिया है। बेटी? <laughs> हाँ हाँ मेरी बेटी, मेरी गुड़िया।
इतना खुश होने की ज़रूरत नहीं है, हमारे घर की औलाद नहीं है ये। वो तो हम तेरे ऊपर तरस खाकर तुझे इस घर से नहीं निकाल रहे हैं, पर तू ये मत समझना कि हमने तेरी बच्ची को अपना लिया। जो भी खर्चा उठाना है इस बच्ची के, तू खुद उठाएगी। इस घर से तुझे दूध की एक बूंद के लिए भी पैसे नहीं मिलेंगे। हाँ।
पर माँ जी, इसके तो दूध उतरा ही नहीं, फिर ये बच्ची को क्या पिलाएगी?
उतरेगा कैसे जब मन में कपट हो तो? कोई काम ठीक नहीं होता। चलो बहू, पड़ी रहने दो इसे अपनी बच्ची के साथ।
पूनम की सास और जेठानी कमरे से बाहर चली जाती हैं। पूनम बच्ची को जैसे ही गोद से नीचे उतार कर पलंग पर लिटाती है, बच्ची नागिन के रूप में आ जाती है। पूनम घबरा जाती है।
तभी नागिन बच्ची बोलने लगती है, माँ घबराओ नहीं, तुम मेरी माँ हो, तुमने मुझे जन्म दिया है, मैं तुम्हारी बेटी हूँ, मैं तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होने दूंगी, बस मुझे दिन में एक बार अपने इस रूप में आना पड़ता है। इतना कहते ही वो नागिन बच्ची फिर से बच्ची के रूप में आ जाती है और पूनम को देखकर मुस्कुराने लगती है। पूनम को भी अपनी बच्ची पर प्यार आ जाता है और वो उसे खूब प्यार करती है। अपनी बच्ची को पालने के लिए पूनम ने आसपास के घरों में काम करना शुरू कर दिया ताकि वो अपनी बच्ची का पालन पोषण कर सके। पूनम ने अपनी बच्ची का नाम छाया रखा। अपनी माँ के कहने पर छाया कभी भी किसी के सामने नागिन रूप में नहीं आती थी। धीरे धीरे छाया बड़ी हुई और उसने कॉलेज की पढ़ाई पूरी की। पंकज नाम का एक लड़का छाया को बहुत पसंद करता था। पंकज छाया से बात करने की कोशिश करता तो छाया उसे जानबूझकर मना कर देती, क्योंकि वो जानती थी कि वो एक साधारण लड़की नहीं है।
छाया, मुझमें क्या कमी है जो तुम मुझे बार बार इग्नोर कर देती हो? मुझे सच्चाई तो बताओ, मैं अपने आप को उस काबिल बनाने की पूरी कोशिश करूँगा जैसा तुम चाहती हो।
ऐसी बात नहीं है पंकज, तुम तो इतने अच्छे हो कि तुमसे तो कोई भी लड़की शादी करना चाहेगी, पर मेरी कुछ पर्सनल मजबूरी है जो मैं तुम्हें नहीं बता सकती। इतना कहकर छाया घर आ जाती है। उस दिन छाया को नागिन बनना था क्योंकि वो दिन में एक बार नागिन जरूर बनती थी। पूनम घर पर नहीं थी। छाया ने अपना दरवाजा बंद किया और नागिन के रूप में आ गई। अचानक पूनम की सास यानी कि छाया की दादी की नजर उस पर पड़ गई और वो छाया को नागिन के रूप में देखकर चीख पड़ी। अरे कोई बचाओ, पूनम के कमरे में नागिन है नागिन, कोई सपेरे को बुला कर लाओ, वो इस नागिन को पकड़ कर ले जाएगा।
माँ, घबराओ नहीं, मैं सपेरे को अभी बुलाकर लाता हूँ। कोई भी कमरे के अंदर मत जाना।
सपेरे को देखकर छाया घबरा जाती है। सपेरा बीन बजाना शुरू करता है। छाया तो नागिन थी, वो बीन की धुन पर मदहोश हो जाती है। तभी पूनम भी आ जाती है। बंद करो ये बीन की धुन। माँ जी, ये सपेरे को क्यों बुलाए है?
अम्मा जी, आपकी पोती नागिन है नागिन। मैं अभी इसे नागिन रूप में लेकर आता हूँ। मैं इसे पहचान गया हूँ, ये इच्छाधारी नागिन है।
क्या इच्छाधारी नागिन और हमारे घर में? इसे पकड़ कर ले जा, जल्दी से ले जा इसे, हमें अपने घर में नहीं रखना है ये नागिन।
नहीं माँ जी, वो मेरी बेटी है, मैंने उसे जन्म दिया है, ऐसा मत कीजिए, मैं अपनी बेटी को लेकर कहीं दूर चली जाऊंगी। छाया चल बेटी, हम कहीं दूर चलते हैं। सपेरा बीन बजानी शुरू कर देता है। पूनम रोती चिल्लाती रहती है, पर कोई उसकी बात नहीं मानता। छाया नागिन बनने ही वाली थी। सपेरा बीन बजाता जा रहा था। तभी छाया की नागिन माँ की आत्मा वहां प्रकट होती है।
बेटी छाया, मैं तुम्हें नागिन योनि से मुक्ति देकर एक साधारण लड़की के रूप में बदल रही हूँ। हमेशा खुश रहो मेरी बच्ची। और फिर सब देखते रह जाते हैं। छाया एक साधारण लड़की के रूप में आ जाती है। सपेरे की बीन का उस पर कोई असर नहीं होता, पर उस दिन पूनम अपनी बेटी छाया के साथ वो घर छोड़कर चली जाती है और सुकून की ज़िंदगी बिताने लगती है। छाया पंकज को शादी के लिए हाँ कह देती है और अपनी माँ पूनम से मिलवाती है। पूनम अपनी बेटी छाया की शादी पंकज के साथ करके अपने माँ होने का फ़र्ज़ निभाती है।